Everyone, welcome to Arts Study Made Easy. Arts Study Made Easy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। As you know that we have started political science series of class 6. This is the first lecture of chapter 6 that is rural administration. तो आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जो कि क्लास सिक्स का चैप्टर सिक्स है political science का, Rural Administration यानी कि ग्रामीण प्रशासन। ग्राम में प्रशासन कैसे चलता है उसको हम लोग इस चैप्टर में कवर करेंगे। तो there are more than six lakh villages in India. अब इंडिया जो भारत जो है काफ़ी बड़ा देश है और इसमें छः लाख के आसपास गांव हैं। Taking care of their needs of water, electricity, road connections is not a small task. अब इतने सारे गांवों का यानी कि लगभग छः लाख गांवों का पानी का क्या क्या ज़रूरत है, कितना ज़रूरत है, इलेक्ट्रिसिटी कितना ज़रूरत है, रोड कनेक्शन कैसा होना चाहिए, कितना रोड कनेक्शन ज़रूरी है, ये कोई छोटा मोटा मामूली सा काम तो है नहीं। In addition to this, land records have to be maintained and conflicts too need to be dealt with. इन सब के अलावा रोड हो गया, पानी हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, इन सब के अलावा जो है लैंड जो है, गांव रूरल का सबसे बड़ा एक तरह से जो मेंटेनेंस का काम होता है वो लैंड रिकॉर्ड का होता है, क्योंकि लैंड पे ही रूरल एरिया के सारा जो इकोनॉमी होता है वो डिपेंडेंट होता है। क्योंकि अधिकतर जो लोग रूरल एरिया में रहते हैं वो क्या करते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं, और एग्रीकल्चर करेंगे तो उनका जो कुछ भी है वो लैंड ही है। ऐसा तो है नहीं कि उनके पास बहुत बड़े बड़े इंडस्ट्री हैं या कोई बिजनेस है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। तो उनके लिए सब कुछ लैंड है और इन लोगों का जनसंख्या ज़्यादा है तो सरकार को भी इन लोगों पे थोड़ा नियंत्रण ज़्यादा रखना पड़ता है। तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, a large machinery is in place to deal with all this. तो इन सभी कामों को डील करने के लिए, ठीक से चलाने के लिए एक क्या करना पड़ता है, बहुत बड़ा जो है एक तरह से विभाग की तरह क्रिएट करना पड़ता है, मशीनरी एक तरह से जो फंक्शन कर सके। मशीनरी मतलब मशीन मत समझ लीजिएगा, मशीनरी मतलब एक तरह से एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए बहुत सारा काम करना पड़ता है। In this chapter we will look at the work of two rural administrative officers in some detail. तो इस चैप्टर में जो है हम लोग दो, दो रूरल एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर यानी कि जो गांव में अपॉइंट किए जाते हैं गांव ग्रामीण लेवल पे, उनके बारे में हम लोग इसमें डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। यहाँ पे एक फिगर है, इसमें दो लोग झगड़ते हुए आपको देखेंगे। तो पहले तो हम लोग इसके स्टोरी के बारे में देखेंगे कि आखिर ये लोग झगड़ क्यों रहे हैं। तो एक क्वेरल इन द विलेज, तो गांव में जो है एक झगड़ा हो रहा है, उसके बारे में वहीं से स्टोरी हम लोगों का शुरू होता है। Mohan is a farmer. Mohan जो है एक किसान है, यानी कि एक मोहन नाम का किसान होता है। His family owns a small agricultural field which they have been farming for many years. तो मोहन का जो परिवार है उसके पास एक छोटा सा लैंड का टुकड़ा है, यानी कि छोटा सा भूमि है जिसपे वो सालों से खेती करता आ रहा है।
Next to his field is Raghu's land which is separated from his by a small boundary called a bund. ठीक है, तो रघु के जो है लैंड के बगल में, जस्ट, सॉरी, मोहन के लैंड के बगल में रघु नाम के एक किसान का लैंड है, जो कि दोनों का जो भूमि है उसको सेपरेट किया गया है, बीच में एक बाउंड्री बनाया गया है जिसको बांध बोला जाता है। तो बांध से दोनों का खेत अलग-अलग है। One morning Mohan notice that Raghu has shifted the bund by a few feet. तो नेक्स्ट मॉर्निंग जो है, एक दिन सुबह में मोहन जब अपने खेत में जाता है, अपने फील्ड में जाता है, तो क्या नोटिस करता है कि उसके बगल का जो खेत वाला है, यानी कि जो रघु है, उसने अपने बांध को लगभग कुछ फीट जो है मोहन की तरफ कर लिया है, यानी कि मोहन का जो है कुछ ज़मीन का हिस्सा अपने अंडर ले लिया है। By doing so he had managed to take over some of Mohan's land and increase the size of his own field. तो उसने क्या किया है, मोहन के लैंड को लेकर के और अपना जो लैंड का एरिया है वो बढ़ा लिया है। Mohan was angry but also a little frightened. तो मोहन जो है काफ़ी ज़्यादा गुस्से में हो जाता है इसको देख करके कि हाँ उसके खेत को क्या किया है, खेत के एरिया को हड़प लिया है रघु ने। तो लेकिन इत-, गुस्सा तो होता है, लेकिन उसको थोड़ा-थोड़ा डर भी लगता है। क्यों? क्योंकि Raghu's family owned many fields and besides his uncle was also the sarpanch of the village. तो रघु का जो फैमिली होता है उसके पास बहुत सारे खेत हैं, यानी कि वो थोड़ा अमीर होता है इसके कंपैरिजन में, और उसके जो अंकल है, चाचा है, वो गांव के सरपंच भी है। But even so he plucked up courage and went to Raghu's house. लेकिन डरा भी पहले थोड़ा सा, लेकिन बाद में क्या होता है, काफ़ी हिम्मत जुटा करके वो जाता है रघु के घर पे। अ हीटेड आर्ग्यूमेंट फॉलोड। वहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा एक तरह से गर्मा गर्मी का माहौल हो जाता है, दोनों में बकझक होता है। Raghu refuse to accept that he had move the bund. तो रघु जो है, आ, मानने से इनकार कर देता है कि उसने बांध को क्या किया है, आगे पीछे मतलब किया है, उसने मूव किया है। इससे वो क्या करता है, बिल्कुल इनकार कर जाता है। वो क्या बोलता है कि नहीं, ये जो है ये ओरिजिनल है, मेरा पहले से ही इतना था। He called one of his helpers and they began shouting at Mohan and beating him up. Raghu क्या करता है, अपने हेल्पर को या यानी कि उसके घर में जो काम करने वाला होगा नौकर वोकर, उसको बुलाता है और दोनों मिलकर के पहले मोहन पे चिल्लाने लगते हैं और बाद में उसको क्या करते हैं, पीटते भी हैं। The neighbours heard the commotion and rushed to the spot where Mohan was being beaten up. तो जो पड़ोसी हैं वो हलचल जो वहाँ पे हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा हो शोर शराबा हो रहा है, उसको सुन करके आते हैं दौड़े दौड़े और आते हैं तो देखते हैं क्या कि मोहन को ये लोग पीट रहा है। दे टूक हिम अवे, कैसे भी करके वे लोग मोहन को वहाँ से लेकर के जाते हैं। He was badly hurt on his head and hand. तो मोहन के जो है सिर पे काफ़ी ज़्यादा चोट लगा था और हाथ में भी उन्होंने क्या किया था, अटैक किया था, मारा था उसको।
He was given first aid by one of his neighbours. तो मोहन के ही एक पड़ोसी ने क्या किया, मोहन को फर्स्ट एड तो दे दिया, यानी कि प्रारंभिक जो चिकित्सा का कार्य होता है जो लोकल लेवल पे किया जा सकता है वो उन्होंने कर दिया ताकि मोहन का जो ब्लड व्लड निकल रहा हो वो थोड़ा ठीक हो जाए, थोड़ा मोहन रिलैक्स हो जाए। His friend who also ran the village post office suggested that they go to the local police station and file a report. तो मोहन का एक दोस्त होता है जो गांव में क्या है पोस्ट ऑफिस को रन करता है, जो गांव का जो एक तरह से पोस्ट मास्टर होता है वो होगा। तो वो सजेस्ट करता है मोहन को कि तुम क्या करो, तुम जो लोकल जो स्थानीय जो है पुलिस स्टेशन है उसमें जाओ और जा कर के अपना रिपोर्ट लिखवाओ। Others were doubtful if this was a good idea because they felt that they would waste a lot of money and nothing would come out of it. बाकी जो लोग थे वो लोग इसको लेकर के ज़्यादा सपोर्टिव नहीं हुए। वे लोग बोले कि नहीं नहीं कि मत जाओ, वहाँ जाने पे पता नहीं कितने सारे पैसे भी लग जाएंगे और कोई फ़ायदा भी नहीं होगा जाने से, तो इसलिए मत जाओ। बाकी लोग मतलब डाउट में थे कि जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। Some people said that Raghu's family would have already contacted the police station. तो कुछ लोग जो है कहते हैं कि रघु तो वैसे भी पैसे वाला था, थोड़ा पहुंच वाला था, उसके चाचा सरपंच थे, तो रघु तो पहले ही पुलिस के पास चला गया होगा कि तुमको जाने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। ऐसे ही डिस्कशन सब लोग कर रहे थे कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। After much discussion it was decided that Mohan would go to the police station along with some of the neighbours who had seen the incident. तो काफ़ी सारा डिस्कशन होता है मोहन और उसके पड़ोसियों के बीच में, और उस डिस्कशन के बाद जो है मोहन यह डिसाइड करता है कि वो पुलिस स्टेशन जाएगा और अपने साथ जो है अपने पड़ोसियों को भी लेके जाएगा जिन्होंने पूरे इंसिडेंट को देखा है, यानी कि ये देखा है कि रघु ने कैसे बांध को बढ़ाया है। वो तो गांव वाले को पता होता है ना किसका कितना खेत है, तो उन लोगों को यह भी पता होगा कि हाँ रघु ने क्या किया, बांध को शिफ्ट किया है। और जिन लोगों ने रघु को मोहन, रघु को मोहन को पीटते हुए देखा है, तो वे लोग क्या हुए, एक तरह से विटनेस, गवाह बन करके गए कहाँ पे, मोहन के साथ पुलिस स्टेशन जाने वाले थे, मतलब मोहन ऐसा डिसाइड करता है। तो इस lecture में हम लोग इतना ही देखते हैं। Thank you for watching, stay tuned with us.